वीदा पीपिल हम भारत के लोग अगर OBC, SC, ST का नेता या जो सामाजिक काम कर रहा है या जिसने सामाजिक दय तो अपने आप अपने कंधों पर लिया है और वो आधा बुद्धी जीवी है जैसे मैंने टीम 22 की पहली वीडियो में बदाया है तो आप क्या करेंगे जिससे कि आपका काम हो जाए और वो पुरा बुद्धी जीवी हो जाए जो नेता हमारे होते हैं उनको ये एहसास ही नहीं होता कि वो जो कर रहे हैं उससे परणाम नहीं आने वाले वो इसका चिंतन मरन भी नहीं करना चाहते और यदि कोई उनको इस बात की कहता है या जगाता है तो वो कारे करता या वो कहने वाला उनकी आँख में खटकता है क्योंकि वो उनकी जो सत्ता है प्रभुत्त सत्ता है जो उनकी एक व्यक्ति की सत्ता है उसको चेलेंज करता है और भी कारे करता अगर सुनेंगे तो वो सुनकर इस बात को कह सकते हैं इसलिए वो उस पर आरोप या प्रतियरोप करकर या किसी भी सामदाम दंड भेश से उसको संग ठन से निकाल देता है या बदनाम कर देता है ये इस्ति अमोमन सभी जगे एपलाई की जाती है ये प्रैक्टिस सभी जगे होती है तो ऐसे में जो जन साधरन है वो क्या करें जिससे बावा साब का दिया हुआ जो लाब है 70 साल से वो बरकरार हो जाए दुवारा से और आगे भी समाज को लाब होता रहे देश को लाब होता रहे और देश पूरी दुनिया में सबसे आगे रहे आपको अपने नेता को या जो नेता का कारेकरता आपके पास आता है वो आपके पास दो कारणों से आता है एक तो वो आपसे पैसा लेने के लिए आता है संग्ठन चलाने के लिए सभी को पैसे की आवशकता होती है दूसरा वो आपसे सपोर्ट के लिए आता है कि आप उसकी रैली में, आप उसके धन्य में, आप उसकी मीटिंग में आप उसके उत्तरपरदेस बंद, बिहार बंद, भारत बंद, असंबंद में शामिल हो जाएं ये दो चीजें उसे आपसे दरकार रहती है और तीसरी के आप उसकी चर्चा, आप उसका सपोर्ट, आप उसका प्रचार, आप उसकी वहवाही आप उसके बात को आगे बढ़ाएं और सभी से बात का कहें कि फलाना नेता बहुत अच्छा है और उसकी जैजैकार करें ये बातें एक नेता को चाहिए सभी प्रकार के दुनिया में जतने नेता हैं उनको ये बातें चाहिए तो जब कारेकरता उनका आपके पास आए रसीद बुक लेके आए तो आप उससे पूछें कि भाई इतने दिन हो गए हैं आपके पास कोई प्लान आपने दिया नहीं हम आपको लगातार सपोर्ट कर रहे हैं हम आपको पैसा भी देते हैं आपकी बात को आगे बढ़ाते हैं आपका जंडा बेनर बढ़ाते हैं आपकी मीटिंग में भी आते हैं सभा में भी आते हैं मगर हमें तो लाब की बजाए और ज्यादा नुक्सान हो रहा है ये किस तरह का काम आप कर रहे हो आप ये अलग-अलग काम जो कर रहे हो इससे कुछ नहीं होने वाला है समस्या एक है तो समाधान भी एक है आप सब पहले एक हो जाएए तब हमारे पास आना इस बात को आप उस कारे करता हो कहें और दोरों हाथ जोड़ कर उसको नमस्कार करें और कहें कि जब तक आप एक होने की सूचना ना लेके आए जब तक आपका एक केंद्रिय करत कारें पिढा ली सेंट्रलाइज सिस्टम ना हो जाए वर्किंग का तब तक आप हमारे पास ना आए किर्पा कर गे क्योंकि इससे कोई लाब होने वाला है नहीं दूसरा आप इस बात को के नेता को एक होना चाहिए अपने फेस्बुक से अपने ट्यूटर से या जो पोस्ट आप बना सकते हैं आप उसको लिखिए आप साधरान कागश पे हाथ से लिखके अपने साथियों को दीजिए फोन पर बार बार अपने जहांवी बाचित होती है उनको पूरी बात खतम होने के बाद ये बात जरू कहिए कि सभी को एक होना है इसका प्रचार प्रसार किया जाए जितने भी प्रकार के संग्ठन जो दस्यों हजार प्रकार के 22 भासा में और जो 28 राज्यों में बने हुए है ये बात जन जन तक पहुँचानी है कि अब आपको एकटा होना है हम तब ही आपकी मदद करेंगे आप फेस्बुक पे जो स्लाइड बनाते हैं उन स्लाइड के माध्य हम से उनको बताएं सभी प्रकार के नेता चाहे वो धंब का, धार्मिक का या किसी वैचारिक रांती का या किसी मत का है किसी आसरम का, किसी मत का या किसी बिहार का या भवन का है या वो किसी राजनीत निती का है या भहुत सारी राजनीतिक पार्टियों का है या वो नेता सामाजिक है या वो नेता सरकारी करमचारियों का है या कोई अन्य प्रकार का भी सामाजिक एंजियो टाइप कोई संठन अगर बनाया हुआ है तब भी आपके महले का है आपके पड़ोस का है आपके घर का है आपके जिले का है तहसील का है गाओं का है या राज्याय का है या देश का है किसी भी इस तरह का उस संट्रंचाय बेसक है आपको सर्फ एक ही बात करनी है कि अब हमारे पास किरपा तब तक ना है जब तक आप एक ना हो जाएं क्योंकि बिना एक हुए आपको दसियों हजार साल तक भी कुछ नहीं मिलने वाला जब आपको ही कुछ नहीं मिलेगा तो हमें क्या मिलेगा ये चोटी सी बार समझदार बच्चा भी इसको समझ लेगा आप जब इसको बारवार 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 नेता से या नेता के कारेकरता से या उसके Facebook पे, या उसके पचार माध्यम से, या उसके टेलीफॉन पे, या अपने भाशन में, या वो मीटिंग जहां लगाता है, वहाँ मीटिंग में आप इसको खड़े होके कहेंगे, या अपने भाशन में कहेंगे, या अपने बैन लगा कहेंगे, या कोई टी-शर्ट इ समझ में आएगा कि आप उसकी दाल गलने वाली है नहीं और नेता सब जानता है आप यकिन मानिये क्योंकि वो नेता है वो सब जानता है कि अब पबलीक की एक्षा क्या है पबником क्या चाहती है आप थोड़ा सा एक कदम आगए उठाएगे वो तीन कदम आगे उठाएगा और वो तुन्ट बिलेगा क्योंकि उसको नितागिरी करनी ही है जो बिना उसके रह नहीं सकता इसलिए उसे मजबूर होके जब आप उसे मजबूर करेंगे तो वो बहुत जल्दी एक हो जाएगा और जो काम 14 अपरेल 2020 तक के लिए पूरी जनता ने पूरे आवाम ने और पूरे आम आदमियों ने बीड़ा उठाया है कि इनको एक करना है और एक होना है वो काम 14 अपरेल 2020 से पहले भी हो जाएगा हो सकता है कुछ नेताओं को इस बात की दिक्कत आए क्योंकि उनके एहम बहुत जादा है उनको इतनी समझ ना हो वो आधे बुद्धी जीवी हो कि हम कैसे एक हो तो 14 अपरेल को वहाँ सभी समाज के लोग आते हैं बेट को भम पे वहाँ आके वो घोशड़ा कर सकते हैं वह जब आप उनको मजबूर करेंगे जब आप उनको कहेंगे कि आप वो उनके साथ नहीं है आप जब उनको कहेंगे कि अगर आप हमारे नेता नहीं है तो हम आपको किसी भी हलत में अपना नेता नहीं मानेंगे क्योंकि आप एक नहीं होते जब तक आप एक नहीं होते हम आप आपको अपना नीदा मानने के लिए त्यार नहीं धन्यवाद आपको अपना नहीं दो कि अपना नहीं दोगा सुनाव मानने के लिए लिए रचय करने दो स्फिता रचय करने दोगाद झाल झाल